हेलो दोस्त, करंट अफेयर 8 नवंबर 2020, जिसमें हम MCQ की बात करेंगे और 11 से लेकर 24 तक। और ये सारे प्रश्न वो है जिसमें आपका भी भागीदारी है। आपने भी इसमें कम्युनिटी टैब में अपने ऑप्शन को सेलेक्ट किया था, लेकिन यहाँ कई सारे प्रश्नों का ऑप्शन बहुत गलत सेलेक्ट हुआ है लोगों के द्वारा मेजोरिटी के टर्म में। कई सारे का अच्छे जवाब भी है। प्रश्न संख्या 11 से लेकर 24 तक, यानी कह सकते हैं कि जो हमने पहले वीडियो में बात किया था करंट अफेयर का, तो उसमें क्वेश्चन नंबर 10 तक का बात किया था। और ये सारे ऐसे करंट अफेयर है जो हाईलाइटेड है, ऐसा नहीं कि कोई भी दिन की घटना हो उसको करंट अफेयर में आता है, क्योंकि लेवल एग्जाम का एक थोड़ी सी स्टैंडर्ड होती है, उस स्टैंडर्ड को भी आपको समझना पड़ेगा। तो कह सकते हैं ये वीकली हमने आपको 2 तारीख से लेके 8 तारीख तक जो नवंबर तक है, इसके संबंध में सारा अपडेट है। तो चलेंगे वीडियो में। इससे पहले करंट अफेयर का playlist बना हुआ है, playlist अगर आप देखना चाहते हैं तो उसमें देख सकते हैं। हालांकि मैथमेटिक्स का भी playlist है, सारे टॉपिक का एक एक playlist चैनल पे है। तो कुछ लोगों का ये कमेंट आया था कि इसको कैसे हम इसमें वोट में पार्टिसिपेट करते, मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं आता। दोस्त, चैनल के नाम सर्च अगर यूट्यूब पे करेंगे तो अपने आप मिल जाएगा, और चैनल के सर्च करते ही आपको कौन से टैब में जाना होता है ध्यान दीजिएगा, कम्युनिटी टैब में। जितनी भी हम अगर यहाँ से Share करते हैं कोई भी क्वेश्चन तो इसमें आएगा कम्युनिटी टैब में। हालांकि यूट्यूब चैनल पे किसी भी यूट्यूब चैनल में आप कब जाएंगे तो सबसे पहले उस चैनल का होम, उसके बाद उस चैनल का वीडियो, उसके बाद playlist, जो भी playlist बना है। तो यहाँ पे हम आपको करंट अफेयर की बात करेंगे तो यहाँ पे करंट अफेयर की भी playlist सारा दिख जाएगा, सारा playlist है। उसके बाद आता है कम्युनिटी टैब। कम्युनिटी मतलब हम अपने सब्सक्राइबर और से जुड़ने का एक हमारा माध्यम है, उसमें ये यूट्यूब का है। तो लास्ट क्वेश्चन अभी हमने आपको जो बताया था 24 नंबर, आपसे 32 मिनट पहले अभी डाला हूँ, और अभी बज रहे हैं सुबह के सात बज के इक्कीस मिनट। तो अभी हम चलते हैं सबसे पहले उस क्वेश्चन पे जिस प्रश्न की हमारी पहले से ही हमने शुरुआत कर रखा था। तो 11 नंबर 10 तक का देखने के लिए आप इसमें क्वेश्चन तो आपको 10 से पहले का भी मिल जाएगा, लेकिन playlist में अगर इसका आंसर देखना चाहते हैं तो आपको वीडियो पे जाना पड़ेगा, क्योंकि वो आपको जानने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए हम यहाँ पे सवाल शुरू करते हैं 11 नंबर से। पहला सवाल 11 नंबर था, टी एन कृष्णा जिनका निधन हो गया है किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए थे, कौन सी वाद्य यंत्र से जुड़े हुए थे? तो लोगों ने इसका जवाब 74% बांसुरी दिया था, 10% तबला, ढोल में 3% और 12% सारंगी दिए थे। हालांकि राइट जवाब सारंगी ही है, जिसको वायलिन भी बोलते हैं। तो ये सही आंसर आपका 12% है। 2.3 यानी 2300 लोगों ने लगभग इस पे वोट किया था, उसमें से 2300 लोगों में से 12% मात्र सही जवाब दिए हैं। चलिए अगले में चलते हैं। तो आप अब से याद कर लें, क्योंकि अभी एग्जाम नहीं था, ये यूट्यूब पे आपका पोल था, लेकिन एग्जाम में तो मौका नहीं मिलेगा दोबारा।
दूसरा प्रश्न था प्रश्न नंबर बारह, एक्सरसाइज मालाबार किस देशों के बीच में होता है? सिंपल सी बात है, ये जब शुरुआत हुआ था तो तीन देश दो देश थे, लेकिन फाइनली जब अभी के देश में चार देश शामिल है, फिलहाल 2020 की बात करेंगे तो इसमें देखिए 86% लोगों ने जवाब दिया है यूएस, जापान, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया। बिल्कुल सही जवाब है लोगों का और यही राइट आंसर है। ये चारों देश भाग लेते हैं। और ये कुछ लोग क्या होता है 2019 की क्वेश्चन पढ़ के बोल देते हैं कि ये नहीं था वो नहीं था, तो ध्यान दीजिए ये हर साल एवरी ईयर एक्सरसाइज होता है, इसलिए इसको 19 और 20 में डिफरेंट को समझिएगा। अब यहाँ पे बात आता है कि इसका तेरह नंबर प्रश्न का, जिसमें एक्सरसाइज मालाबार चार देशों के बीच की नौसेना भाग लेती है, तो इसको भी याद रखिएगा, नौसेना भाग लेती है, चार देश भी भाग लेती है, यानी क्वेश्चन नंबर वन टू दो हज़ार बीस तीन और मालाबार एक्सरसाइज का मतलब चार क्वेश्चन एक में है, तो इसको हर चीज़ को ध्यान रखिएगा। हो सकता है अगले प्रश्न में नौसेना पूछ दे कि कौन सा सेना भाग लेती है एक्सरसाइज मालाबार में, तो जल सेना, आपको वायुसेना, नौसेना ऐसा ऑप्शन मिल सकता है। कितने देश का तो आपने देख ही लिया। तो अब यहाँ पे देखिए हुआ है कि, कि कहाँ पे हो रहा है, तो कुछ लोगों का इसमें ऑब्जेक्शन था कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों में है, तो बिल्कुल आप सही हैं, लेकिन जिस समय ये प्रश्न पूछा गया है उस समय का सबसे परफेक्ट आंसर बंगाल की खाड़ी है। छिहत्तर परसेंट लोगों ने सही जवाब दिया है। कैसे? क्योंकि मालाबार का फर्स्ट फेज है, फर्स्ट फेज हो रहा है आपकी बंगाल की खाड़ी में, और सेकंड फेज जो होगा सत्रह, सोलह या सत्रह नवंबर का ही है, एग्जैक्ट मुझे डेट याद नहीं है, लेकिन ये अरब सागर में होगा दूसरा फेज। तो ध्यान रखिएगा, अगर फेज भाई पूछे तो पहला फेज, फेज वन आपका हुआ है बंगाल की खाड़ी में, फेज टू होगा तो अरब सागर में जाएगा, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न में चलते हैं। तेरह नंबर के बाद हमारे पास चौदह नंबर प्रश्न है, जिसमें लोगों ने से पूछा गया था इनमें से कौन इंडियन अमेरिकन 2020 के इलेक्शन में ओहियो स्टेट ऑफ से सिलेक्ट हुए हैं अमेरिका इलेक्शन या यूएस इलेक्शन में। तो इसमें सबसे पहले लोगों का जवाब देखिए, Kamala harris जो भारत के तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं, उसके लिए 86% लोगों ने जवाब दिया है, जो कि गलत है। ध्यान देने वाली बात है कि 2020 के इलेक्शन नहीं, Kamala harris 2016 के इलेक्शन में जीती थी। बहुत बड़ी टॉपिक है, इसको गलती नहीं करना होता है। तो इसमें नीरज अंटानी जी या भारत की भारतीय मतलब भारतीय अमेरिकन सीनेट के रूप में ओहियो से जीते हैं। Kamala harris की अगला न्यूज आएगी, अभी हम देखेंगे। ये 2016 में पहली भारतीय अमेरिकन थी, तो इसको छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे राइट आंसर अगर पूछा जाए ओहियो के टर्म में तो नीरज अंटानी पूछा जाएगा। हालांकि अब तो करंट अफेयर अगला आएगा तो Kamala harris के बारे में ही आएगा, वो जान चुके होंगे। Vice president of America, America के उपराष्ट्रपति बनने के बहुत करीब हैं, यानी इलेक्शन जीत चुके हैं, अभी बने नहीं हैं। तो Kamala harris जी के लिए बधाई और भारत के लिए भी एक अच्छी न्यूज़ हो सकती है। तो चलिए आगे बात में बात करेंगे इनके बारे में। अगला प्रश्न हमारे पास है चौबीस नंबर में। तो यहाँ पे हम पंद्रह नंबर प्रश्न की बात कर रहे हैं, तो जिसमें था Indian agriculture research institute Pusa Delhi में बायो डिकम्पोजर विकसित किया गया है, इसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो सबसे पहले यहाँ हम जानेंगे कि बायो डिकम्पोजर है क्या। ये एक प्रकार का केमिकल है, ध्यान दीजिएगा, जिसको किसी खरपतवार पे छींटते हैं, छिड़काव कर देते हैं। छिड़काव करने के बाद अगर इसको टाइम दिया जाता है बीस से इक्कीस दिन, तो वो खरपतवार सड़कर, सड़ को कह सकते हैं गलना, गलकर एक खाद के रूप में विकसित हो जाता है। ध्यान दीजिएगा, खाद मतलब उर्वरक के रूप में विकसित हो जाता है। लेकिन उर्वरक बनाना इसका फर्क प्राथमिकता नहीं है। जैसा कि लोगों ने यहाँ सवाल दिया है कि खेती में पैदावार बढ़ाना, उर्वरक और ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना, जैसे मतलब आपको यूरिया के नहीं यूज करके देसी खाद यूज किया जाए या और भी खाद यूज को छोड़ दिया जाए। लेकिन ये सवाल इसका पर, प्रथम प्रायोरिटी नहीं था। इसका प्रथम प्रायोरिटी है कि दिल्ली एरिया में आपका जानते ही हैं, हरियाणा, पंजाब और दिल्ली के आसपास थोड़े क्षेत्र में जितने भी एरिया हैं, यहाँ पे अभी नवंबर के सीजन के आसपास पुआल जलाने का या पराली बोलते हैं जलाने का बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है। कह सकते हैं कि धान की बची हुई खूंटी भी बोलते हैं हम, कई जगह इसको खूंटी समझते हैं। तो इसकी जलाने की एक समस्या है। इस जलाने के बाद क्या होता है, प्रदूषण बढ़ जाती है। और दिल्ली का भी लेवल आप जान सकते हैं, पी एम टेन और P M two point five moderate से भी आगे की तरफ हाई रिस्क की तरफ जा रहा है, यानी रिस्की की तरफ जा रहा है, जो अभी अगले प्रश्न में इसकी डिस्कस भी करेंगे थोड़ी सी बातों में। तो इसको कम करने का फर्स्ट था, यानी बर्निंग स्टेबल को कम करना था, जिसमें हम लोगों ने मात्र बारह परसेंट सही जवाब दिए। इसका डिकम्प्रेजर का फंक्शन है। हाँ, इससे ऑर्गेनिक खाद खेती को भी बढ़ावा मिलेगा, लेकिन इसका मकसद नहीं है। ध्यान दीजिएगा, उर्वरक भी तैयार होगा, इसका मकसद नहीं है। खेती के पैदावार भी बढ़ेगा, लेकिन इसका मकसद नहीं है। मकसद क्या है आपका, बर्निंग स्टेबल को कम करना। समझिए, राइट आंसर यहाँ पे आपका वन टाइम्स मैं लगा देता हूँ, डी है। आगे प्रश्न में चलते हैं। अगले हमारे पास प्रश्न है सोलह number, TRP television rating point. इसको शॉर्ट फॉर्म भी याद रखिएगा क्योंकि इस साल का हाईलाइट है। और कहाँ से हाईलाइट है, महाराष्ट्र से, जिसमें टीवी चैनल पे एफआईआर वगैरह दर्ज हुआ है। तो हम पॉलिटिक्स की बात नहीं करेंगे, हम केवल बात करेंगे करंट अफेयर स्टूडेंट की बात की। तो यहाँ पे आप जानेंगे तो ये टीआरपी रेटिंग में बदलाव के लिए प्रसार भारती के सीईओ को कमेटी का चेयरमैन बनाया गया, उनका नाम क्या है। यानी कहने का मतलब है कि एक ऐसी कमेटी, जैसे पहले टीआरपी होता था कि ओल्ड टीआरपी है जिसमें जिस चैनल को ज़्यादा लोग देखते हैं उसकी टीआरपी ज़्यादा हो जाती थी। अब हो सकता है किसी कंडी घर में हिंदी की टीवी चल रही है और वहाँ लोग रहते हैं कर्नाटक का कन्नड़ बोलने वाले, तो उन्हें हिंदी में नहीं समझ में आता, लेकिन 24 घंटे वो टीवी चल रही है। हिंदी की प्रदेश है बिहार मान लेते हैं, और यहाँ टेलीविज़न चल रही है इंग्लिश की या तमिल की, और वो टीवी की टीआरपी बढ़ रही है, लेकिन उससे उपभोक्ता को नहीं पता कि इसका चैनल का मीनिंग क्या हो रहा है। तो ये सब चीज़ें हो सकती है कि इसको पुराना को बदल के नया किया जाएगा, उसके लिए ये पूरी कवायद है। तो इसमें कह सकते हैं कि टीआरपी के नाम पे जो सीईओ बने हैं उनका नाम क्या है, तो यहाँ पे देखिए शशि शेखर वेमपाती जी हैं, इसके सीईओ हैं। और इसको दूसरे प्रश्न में भी पूछा जा सकता है कि प्रसार भारती के वर्तमान सीईओ कौन है, तो शशि शेखर वेमपाती भी होंगे। सीईओ एंड चेयरमैन दोनों बोलते हैं प्रसार भारती में। तो इसको भी आप ध्यान दीजिएगा कि दो प्रश्न इसमें जुड़े हुए हैं। तो मैक्सिमम लोगों ने सड़सठ परसेंट जवाब दिया है डॉक्टर प्रदीप कुमार जोशी, तो इनको सब लोग जानते हैं यार, यूपीएससी के चेयरमैन हैं। तो इतना भी गलती नहीं कर दीजिए कि पूरी पूरी चीज़ें गलत हो जाए और क्वेश्चन गलत ही हो जाए पूरी तरह से। सत्रह नंबर प्रश्न में चलेंगे, जिसमें हाल ही में चर्चा रहा करतारपुर गुरुद्वारा किसकी देखरेख में गैर संगठन को सौंपा गया है, यानी गैर सिख संगठन को सौंपा गया है, जिसको सीटीबीसी कुछ करके नाम रखा गया है। तो इतना दो डीप में पूछेगा नहीं, लेकिन प्रश्न हो सकता है ये पूछा जाए कि ये कहाँ पे है। तो ये प्रश्न पहले भी कई बार हो चुका है, भारत के पंजाब से जुड़ा हुआ और पाकिस्तान के पंजाब से जुड़ा हुआ क्षेत्र है। तो 92% लोगों ने सही जवाब दिया है, एकदम बिल्कुल वेरी गुड, क्योंकि बिल्कुल ये प्रश्न लोगों के जिक्र में था और 2.4 यानी 2400 लोगों ने इसमें भाग लिया। अगला प्रश्न हम करते हैं 18 नंबर का, किस राज्य के स्थानीय नागरिकों को प्राइवेट सेक्टर जॉब में, यानी वहाँ की लोकल जॉबों में लोकल को 75% आरक्षण देने का फैसला किया गया है। कुछ लोग बोले कि हमारे यहाँ तो 100% है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमारे यहाँ कुछ और है, लेकिन ऑप्शन को भी देखना पड़ेगा कि ऑप्शन उसमें से कौन से हैं, आपके यहाँ का ऑप्शन है या नहीं। यानी किसी ने एमपी के बारे में बात किया था, किसी ने तमिलनाडु के, तो ऑप्शन वो नहीं है दोस्त। यहाँ ध्यान देना है कि इनमें से कौन है। तो अभी अभी हरियाणा के द्वारा हुआ है और लोगों ने इक्यासी परसेंट इसका सभी जवाब दिया है, जिसमें पचहत्तर परसेंट आरक्षण की बात की गई है। अगले प्रश्न में चलेंगे अठारह के बाद उन्नीस नंबर में।
जिसमें बोला गया है इनमें से कौन न्यूजीलैंड के पीएम के रूप में दूसरी बार चुनाव जीत गए हैं, यानी चुनाव जीत गए हैं तो पीएम बन ही जाएंगे। और इसमें सभी लोगों का सब सही जवाब है, जैसिंडा एर्डर्न है, बिल्कुल सही जवाब है, चौरासी परसेंट लोगों ने सही जवाब दिया है। कुछ लोगों ने इसमें आठ परसेंट लोग हैं दूसरे नंबर पे दिए हैं साना मारिन। इनके बारे में आप जानना चाहेंगे तो हो सकता है एक ये भी करंट अफेयर बन जाए, क्योंकि सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री के रूप में साना मैरिन है और इनका शायद आयरलैंड होगा या कोई और देश है, वो देश आप याद रखिएगा। यानी यहाँ पे सबसे कम उम्र के पीएम के रूप में हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं। तो अगला प्रश्न हमारे पास है प्रदूषण, जिसको हमने दिल्ली की प्रदूषण या डिकम्पोजर की बात किया था, पूसा वाला, उससे भी जुड़ा है। देखिए पार्टिकुलर मैटर, इसको एक बार ये पूछ देता है पीएम को क्या बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो इसको हम बोलते हैं पार्टिकुलर मैटर। 2.5 क्या होता है तो डायमीटर होता है। ध्यान दीजिएगा इसमें प्रश्न को हम बताते हैं, 2.5 मीटर डायमीटर होता है और इसको बोलते हैं माइक्रोग्राम प्रति मीटर क्यूब। दो प्रश्न आपको बता दिया, इसको हो सकता है कि इस डायमीटर को भी आपसे पूछ दिया जाए कि डायमीटर क्या होता है प्रदूषण की। तीसरी लेवल आपकी इसको समझिएगा। तीसरी प्रश्न इसमें एक और है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि जब मेजरमेंट करते हैं पार्टिकुलर मैटर तो ये टू डी डायमेंशन होता है, थ्री डी होता है या वन डी होता है। तो कुछ लोग कहेंगे ऐसा तो बुक में हमने कभी देखा नहीं, लेकिन ध्यान दीजिएगा मैथमेटिक्स पढ़ते हैं जहाँ भी क्यू लगता है, क्यू क्या है, वॉल्यूम है, वॉल्यूम क्या होता है, थ्री डायमेंशन होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, क्यूब होता है। थ्री डी के टर्म में जाइएगा इसको अगर अगर पूछा जाए तो, यानी किसी भी जगह पे नापने के लिए अगर प्रदूषण मापना है तो हमें सारे डायमेंशन में कितनी मीटर, 2.5 माइक्रोमीटर इधर से, इधर से और इधर से, तीन थ्री डी डायमेंशन में लेना पड़ेगा। तो ये सब सारे चीज़ें प्रश्न को भी आप कवर करते चलेंगे तो करंट अफेयर के साथ साथ जीके भी बढ़ेगी। आगे पढ़ते हैं तो आगे इसमें है कि कितना सेफ माना जाता है, तो सब लोग जानते हैं 2.5 को हम कितना पे सेफ मानते हैं, तो 60 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर प्रति क्यूबिक मीटर सबसे सेफ लिमिट है और इसमें मात्र 19% लोगों ने सही जवाब दिया है। 69% लोगों ने जो जवाब दिया है वो अगले प्रश्न का है पीएम टेन का। तो यानी राइट जवाब हमारा ए है, बी रॉन्ग आंसर है, लेकिन अगर पीएम टेन होता तो बी राइट आंसर होता। तो अगले प्रश्न में पीएम टेन को भी हम लेके आए हैं। तो चलिए प्रश्न नंबर इक्कीस में है हमारे पास पार्टिकल मैटर टेन का लेवल का सेफ क्या माना जाता है, और सेफ के बाद अगर देखें तो यहाँ पे हमारा पे राइट आंसर तेईस परसेंट लोगों ने सही जवाब दिया है, सौ ग्राम मीटर क्यूब। अगर लोगों ने चौवन परसेंट दिया है पाँच सौ, अगर पाँच सौ हो गया तो वार्निंग हो गई और अनसेफ में चला जाएगा और दम घुटना शुरू होता है। समझ जाइएगा, ग्रीन चेम्बर से हम बैलून चेम्बर में आ जाएंगे। तो ये कंडीशन है। और जैसे ही 60 और 100 से ऊपर जाता है हमारा ये, उसके बाद नॉर्मल सेटिस्फैक्ट्री, फिर उसके बाद मॉडरेट वगैरह वगैरह रिस्क वगैरह में आगे बढ़ जाता है। अगला प्रश्न हमारे पास है, आज ही से शुरू हुआ है, बहुत बड़ा अपडेट हो सकता है एक प्रश्न आ जाए। तो पहला संयुक्त राज्य अमेरिका के, ध्यान दीजिएगा, 46 राष्ट्रपति कौन है। 45 पूछा जाए तभी आपको याद रखना है। तो 45 के लिए तो मैं बता ही दूँ, आपको पता ही है डोनाल्ड ट्रंप थे, लेकिन 46 का चुनाव हो चुका है, हाँ शपथ लेना बाकी है, जीत पक्की हो चुकी है। तो कौन रहेंगे? Joe Biden. 96% लोगों ने जवाब दिया है। हालांकि अभी शुरुआत का क्वेश्चन है, अभी टाइम लगेगा लोगों को इसको समझने में, आज ही का न्यूज़ है, थोड़ा सा अभी लोगों का टाइम लगेगा। तो यहाँ Joe Biden ने इलेक्टेड हो चुके हैं वोटिंग के टर्म में, अभी हस्तक्षेप करने का है और 46 में है। लेकिन इनके साथ साथ दूसरी खुशियाँ जिसकी आपकी सब लोगों के इंतजार होगी, 23 नंबर प्रश्न में संयुक्त राज्य अमेरिका के उपराष्ट्रपति कौन बने हैं, और शायद ये फोर्टी नाइन्थ होंगे, हो सकता है इसको देख लीजिएगा, कंफर्म आपको करना है, मैं कंफर्म नहीं करना हूँ, लेकिन फोर्टी नाइन्थ उपराष्ट्रपति हो सकते हैं, इसको कंफर्म कर लीजिएगा। लेकिन इसमें बहुत बड़ी ट्विस्ट है, लोगों का जवाब भी बहुत सही है, Kamala harris. अब यहाँ एक और प्रश्न क्वेश्चन नंबर 3 हो जा सकता है इसी में, Kamala harris फर्स्ट अश्वेत नागरिक हैं, अश्वेत भारतीय अमेरिकी नागरिक है जो पहली बार उपराष्ट्रपति बने हैं। जैसा कि आपने देखा था राष्ट्रपति के समय में बराक ओबामा जी फर्स्ट अश्वेत मेल थे जिन्होंने राष्ट्रपति बने थे, और यहाँ अश्वेत वोमेन के रूप में आती है और प्लस में उपराष्ट्रपति भी जुड़ेगा तब Kamala harris जी आएंगे। और ये भारत के लिए बहुत अच्छी खबर है। तो भारत के तमिलनाडु राज्य से इनका माता जी का संबंध रहा है। तो ये रहा आपका यूएन अमेरिकन Kamala harris जी, तो ये आपका उपराष्ट्रपति। उसके बाद फाइनल सवाल जो हम देख सकते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति का संबंध किस पार्टी से है? और ये वीवीआई क्वेश्चन मान लीजिए, क्योंकि सब लोग जानते हैं Joe Biden का अगर कोई पूछ दे तो सब लोग को पता है अमेरिका का राष्ट्रपति, लेकिन उनकी पार्टी का नाम पूछ देता है तो क्वेश्चन गलत होती है, क्योंकि ये प्रश्न हमने कई बार देखा है, कई प्लेटफॉर्मों पे देखा है कि बराक ओबामा के बारे में, डोनाल्ड ट्रंप के बारे में भी ये प्रश्न आ चुका है। तो यहाँ भी हो सकता है कि ये प्रश्न आ जाए। और ये प्रश्न वीडियो का अंतिम प्रश्न है जिसमें आप किस पार्टी का संबंध है, तो ये लोगों ने बिल्कुल रही सही जवाब 84% दिए हैं डेमोक्रेटिक से। रिपब्लिकन के कौन थे? तो डोनाल्ड ट्रंप थे। और अमेरिका में दो ही पार्टी की सरकार होती है, ध्यान रखिएगा। तो कौन-कौन वहाँ पे होता है जनरली, रिपब्लिकन या डेमोक्रेटिक। और जनरली ये एक साल बाद जो 4 साल इलेक्शन होता है, 4 ईयर का, मतलब एक टर्म के बाद, तो जनरली चेंज होता है। कई बार ये कंटिन्यूअस भी होता है। अगर, अगर डोनाल्ड ट्रंप जीत जाते तो ये सेम के सेम हो जाता, लेकिन इस बार चेंज हो चुका है, तो डेमोक्रेटिक के हैं। तो कैसा लगा ज़रूर अपना विश्लेषण बताइएगा। और अभी भी इच्छा कर रहा है कि हमने भाग नहीं लिया है और सवाल में कुछ दम है तो ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल पे। और मैं लोगों को बता देता हूँ, कई लोगों का सवाल भी आता था कि आपकी तरफ से चैनल को सब्सक्राइब करने का अनुरोध नहीं किया जाता है। तो दोस्त, अगर कुछ दम है तो अपनी डिसीजन आप खुद लीजिए। प्रश्न में कुछ अच्छाई दिखे, कुछ व्यू अच्छा दिखे और पॉजिटिविटी पॉजिटिव पॉसिबिलिटी दिखे कि आप एग्जाम के आसपास चले, हम पॉजिटिविटी की बात कर रहे थे, पॉसिबिलिटी दिखे तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन वो डिसीजन आपकी है, आपको डिसीजन लेना है, यानी चैनल पे आने का भी रास्ता खुला है, जाने का भी रास्ता खुला है। क्योंकि अगर लोग अपनी इच्छा से डिसीजन नहीं लेते, वो ज़्यादा दिन चैनल पे बने नहीं रहते। थैंक यू, धन्यवाद।